वंदे मातरम विद्यार्थियों, शिक्षक साथियों और अभिभावकों, जैसे कि आपको पता है APAAR यानी automated permanent account academic account registry number है, वो प्रत्येक विद्यार्थी जो भी अध्ययनरत है, चाहे वो राजकीय विद्यालय में हो या गैर राजकीय विद्यालय में, सभी के लिए जनरेट करना अनिवार्य है। इसके संबंध में मैंने पिछले वीडियो में विस्तार से पूरा प्रोसेस लाइव करके बताया था कि किस तरीके से आप यू डाइस पोर्टल के माध्यम से बच्चों के APR नंबर जनरेट करेंगे। आज आप जैसे देखेंगे कि राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद एक महत्वपूर्ण दिशा निर्देश जारी हुए हैं, दिनांक छः दस दो हज़ार चौबीस यानी कल ही जारी हुए हैं। अब इनमें एपीआर के संबंध में कुछ विशेष निर्देश और भी दिए गए। इसके अलावा आपको इस सबसे पहला काम ये करना है कि अभिभावकों से मिल करके एपीआर के बारे में जानकारी देख देख करके उनसे सहमति पत्र पर साइन करवाना है। वो सहमति पत्र का फॉर्मेट कहाँ मिलेगा मैं भी आपको बता दूंगा, इसी वीडियो में बताऊंगा। और यहाँ आप जैसे आदेश दे ये देखेंगे दिशा निर्देश, तो one nation one student ID के मद्देनजर यानी पूरे स्टूडेंट, पूरे देश के प्रत्येक स्टूडेंट की एक ही यूनिक आईडी होगी और इसी के अंतर्गत एपीआर का जो 12 अंकों का यूनिक कोड है वो सभी जनरेट स्टूडेंट के लिए जनरेट किया जाना है। अब इसके लिए नोडल अधिकारी नियुक्त किए गए, जो राज्य स्तर के नोडल अधिकारी है वो राज्य परियोजना निदेशक समग्र शिक्षा होंगे। इस तरीके से यहाँ बात करें अगर मान लो ब्लॉक लेवल की, तो जितने भी राजकीय विद्यालय और गैर राजकीय विद्यालय हैं उन सभी के लिए ब्लॉक नोडल अधिकारी है, मुख्य सी सी बी ओ यानी सी बी ओ कार्यालय या मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी संबंधित जो भी ब्लॉक है वो होंगे। और इसके लिए जो भी एक सहायक अधिकारी नियुक्त किए गए हैं जो shala Darpan, पीएसपी पोर्टल और यूडाइस के साथ लिंक और समन्वय स्थापित करेंगे, तो वो भी यहाँ आप नाम देख सकते हैं। ये तो सारी जानकारी होगी विभिन्न स्तर पे जो भी कार्यक्रम या रणनीति बनाई गई है ताकि अधिक से अधिक यानी शत प्रतिशत विद्यार्थियों का एपीआर अंक है वो जनरेट हो सके। अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें एपीआर के संबंध में कि ये एपीआर क्या है, क्या क्या इसके उपयोग होंगे, किस तरीके से इसको बनाना है। तो सबसे पहली बात तो एपीआर जो automated permanent academic account registry क्या है, तो ये 12 अंकों की यूनिक प्रणाली है, यानी प्रत्येक स्टूडेंट को 12 अंकों का एक नंबर दिया जाएगा जो भारत में अध्ययनरत सभी विद्यार्थियों के लिए बनाई गई है, यानी पूरे देश के लिए ये है और पूरे देश में ये बनेगी। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 विद्यार्थियों के लिए यूनिक आईडी बनाने की आवश्यकता पर जोर देती है और जिससे विद्यार्थियों का जो भी शैक्षणिक प्रगति है उसको ट्रैक करने में मदद मिलेगी और विद्यालय से बाहर गए जो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन है उनको विद्यालय लाने में भी सहायता प्रदान करेगी। उसके क्या क्या उपयोग होंगे, तो अपार जो आईडी होगी उसके उपयोग है, पहला apaar id प्रत्येक विद्यार्थी के शैक्षणिक इतिहास का विस्तृत और स्थायी अभिलेख बनाया जा सकेगा। यानी इससे क्या होगा, इस पर सारा रिकॉर्ड रहेगा, स्टूडेंट के जो भी एजुकेशनल बैकग्राउंड है पूरा इतिहास रहेगा, जिसमें पाठ्यक्रम, अंक तालिका, प्रमाण पत्र, उपलब्धियां सारी शामिल होगी। आप apaar id के माध्यम से कि, किसी भी क्लास की आप जो भी मार्क लिस्ट वगैरह, खास करके बोर्ड की मार्क लिस्ट वगैरह वो आराम से प्राप्त कर पाएंगे। apaar id को डिजी लॉकर से संबंधित किया जाएगा और जिससे सारी उपलब्धियां एक जगह प्राप्त होगी। सारे डॉक्यूमेंट आपको कहीं भी सॉफ्ट कॉपी को भी संभालने की जरूरत नहीं होगी, डिजी लॉकर में आपको किसी भी समय उपलब्ध हो जाएगी। इसके अलावा विद्यार्थी कहीं से भी किसी भी समय अपने शैक्षणिक दस्तावेज प्राप्त कर सकेंगे। इसके अलावा शैक्षणिक संस्थानों के मध्य स्थानांतरण, मान लो किसी बच्चे का ट्रांसफ़र टीसी जारी होती है और वो एक विद्यालय या से दूसरे विद्यालय या बाद में यूनिवर्सिटी वगैरह में भी जाएगा। इसके अलावा कौशल, नौकरी और उच्च शिक्षा के लिए अगर आवेदन करेगा तो भी उसमें ये apaar id का उपयोग होगा और ये आसानी से सारा डॉक्यूमेंट है वो आपके कहीं भी हार्ड कॉपी की जरूरत नहीं पड़ेगी और विद्यार्थियों के दस्तावेज वास्तविक समय में अपडेट हो सकेंगे। इसके अलावा apaar id को विद्यार्थियों के शैक्षणिक क्रेडिट बैंक यानी एबीसी, जो आपको पता होगा कि प्रत्येक कॉलेज student के लिए एबीसी आईडी बनाना अभी जरूरी किया गया है और विद्या समीक्षा केंद्र वीएसके के साथ जोड़ा जाएगा, जिससे उसकी सहायता से विद्यार्थियों के शैक्षणिक परिणामों, छात्रवृत्तियों और लाभकारी कार्यक्रमों की मॉनिटरिंग सभी प्रशासनिक स्तरों से हो सकेगी। यानी आगे आने वाले समय में जो छात्रवृत्तियाँ वगैरह होगी उनके लिए भी ये apaar id जरूरी है। तो ये apaar id सभी student के लिए अनिवार्य है और आपको यथाशीघ्र जनरेट करनी है। मैंने पिछले वीडियो में लाइव बताया था, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा ताकि आप प्रत्येक student के apaar id बना सकें, किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ apaar id में डाटा की सुरक्षा और गोपनीयता को भी ध्यान में रखा गया है, पूरी तरह से निर्देशों का पालन किया गया, यानी इनको सुरक्षा बनाया, सुरक्षित बनाया गया है, जिसमें डेटा संरक्षण, इंक्रिप्शन और डेटा सुरक्षा का विशेष ध्यान दिया गया है और विद्यार्थी की अपार प्रणाली पर उपलब्ध व्यक्तिगत और शैक्षणिक जानकारी सुरक्षित है और केवल उपयोगकर्ता जो भी अधिकृत उपयोगकर्ता है, यानी आपकी लॉगिन आईडी पासवर्ड से ही आप उसमें रीच कर सकते हैं, पहुंच सकते हैं, अन्य कोई इसको उपयोग में नहीं ले सकता जब तक आप सहमति नहीं देते। और प्रत्येक विद्यार्थी के लिए apaar id generate करने के लिए माता पिता या जो भी वैधानिक अभिभावक है उनसे बहुभाषी सहमति पत्र पर अनुमति ली गई। यानी आपको भी ये काम करना है, मैं आपको बता दूंगा किस तरीके का अनुमति पत्र होगा, उसका फॉर्मेट कहाँ मिलेगा, सारा डिटेल मैं आपको बताऊंगा। अब apaar id निर्माण के लिए क्या क्या आवश्यकता होगी, यानी किस तरीके से ये बनेगी। तो apaar id का निर्माण है स्कूल शिक्षा साक्षरता विभाग, शिक्षा मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा संचालित you dice portal. जैसे आपको पता है प्रत्येक विद्यालय का you dice portal पर रजिस्ट्रेशन है और उसमें बार बार समय समय पर अपडेशन करते रहते हैं, जिसमें विद्यार्थी प्रोग्रेशन मॉड्यूल के बारे में अभी कुछ दिन पहले अपडेट किया था। तो you dice portal के माध्यम से apaar id generate होगी। विद्यालय द्वारा विद्यार्थियों को apaar id बनाने से पूर्व निम्न आवश्यकताओं की पूर्ति आवश्यक है। यानी अगर आप you dice portal पर जाएंगे तो कई बार ऐसा हो सकता है कि आपकी apaar id generate नहीं हो। तो किन किन स्थितियों में apaar id generate नहीं होगी, यानी उसको लिए आपको पहले क्या क्या तैयारी करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले तो आपको शैक्षणिक सत्र 2024-25 में you dice portal सक्रिय होना चाहिए। यानी तेईस चौबीस पिछले सत्र के जितने भी स्टूडेंट्स थे उनका आपको रिजल्ट वगैरह सारा फीड करके उनको आपको अगली क्लास में प्रमोट करना है, यानी जो प्रोग्रेशन मॉड्यूल है उसको आपको कंप्लीट करना है, वेरीफाई करना है।
उसके बाद में यूडाइस पोर्टल शैक्षणिक सत्र दो हज़ार चौबीस पच्चीस तो सक्रिय होना चाहिए। का मतलब ये हुआ कि तेईस चौबीस के सारे जो भी स्टूडेंट है, चाहे वो अगली क्लास में प्रमोट हुए हैं, टीसी लेके गए हैं, जैसे भी स्थिति है, उनको आपको अपडेट करना है, तभी वो स्टूडेंट है वो apaar id के लिए शो होगा। मैंने पिछले वीडियो में डिटेल में पूरा लाइव भी बताया था। और पोर्टल पर विद्यार्थी के समस्त डाटा सत्यापित होने के बाद, खासकर डाटा सत्यापित होगा तो प्रत्येक स्टूडेंट का आपको बताया पी एन नंबर है वो जनरेट हो चुका है। मैंने पिछले वीडियो में बताया भी था। एक और वीडियो में shala Darpan पे प्रत्येक स्टूडेंट के पी एन नंबर अपडेट करने का ऑप्शन भी आया था। तो समस्त जो भी स्टूडेंट है उनके पी एन नंबर होना ज़रूरी है। इसके अलावा और भी कुछ बातें ज़रूरी है जिसमें आधार से संबंधित बात ज़रूरी है। तो जैसे विद्यार्थी का एक मान्य आधार कार्ड होना चाहिए और udise portal पर विद्यार्थी का डाटा का विद्यालय द्वारा सत्यापन होना चाहिए और udise portal पर माता पिता या अभिभावक का सही मोबाइल नंबर उपलब्ध होना चाहिए। यानी जो चीज़ें हैं वो विशेष रूप से आपको ध्यान रखनी है। एक तो कि प्रत्येक बच्चे का आधार कार्ड होना चाहिए और आधार कार्ड ऑथेंटिकेट होना चाहिए। दूसरा, उस पोर्टल पे माता पिता या स्टूडेंट जिसके भी है वो मोबाइल नंबर अपडेट होना ज़रूरी है, क्योंकि जो भी आईडी जनरेट होगी उसके बाद में उसको लॉगिन वगैरह करना तो उसके लिए मोबाइल से ओटीपी वगैरह आएगा, तो वो मोबाइल नंबर भी आप ज़रूर चेक करें, उसका जेंडर ज़रूर चेक करें सही है, उसका नाम जो स्टूडेंट का नाम है और उसके आधार में नाम और udise portal पे नाम है और विद्यालय में नाम, तीनों जगह सेम होना चाहिए, ये भी आप पहले कंफर्म करें, उसके बाद ही apaar id generate करें, नहीं तो फिर समस्या होगी। और जिन विद्यार्थियों का आधार कार्ड नहीं है, मान लो अभी भी कोई ऐसे बालक बालिकाएं हैं जिनका आधार कार्ड बना हुआ नहीं है, तो उन्हें आधार निर्माण केंद्र जो भी जहाँ भी आधार बनता है, चाहे बैंक हो, नज़दीकी डाकघर हो, आधार सेवा केंद्र या जहाँ भी सुविधा है, वहाँ जा कर के उनको पहले आधार बनवाने के लिए कहना है और आधार नंबर को फिर shala Darpan पर फीड करना है, फिर udise portal में भी वो डाटा आ जाएगा, उसके बाद ही आप उसका apaar id generate करें। ये समस्या खास करके छोटी क्लासों में, पहली दूसरी क्लास में हो सकती है, बाकी लगभग सभी स्टूडेंट के आधार है वो बने हुए हैं। और विद्यार्थी का udise plus portal और आधार में उपलब्ध डाटा जो आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, एक तो नाम स्टूडेंट का स्पेलिंग अच्छी तरह से देख लें और माता पिता का या अभिभावक का नाम, जन्म दिनांक मैंने पहले बता दिया, और लिंग जेंडर मेल फीमेल वाला वो समान होना चाहिए, वो सही होना चाहिए। अगर सूचनाएं सही नहीं है तो apaar id का निर्माण नहीं हो पाएगा, आपको ज़बरदस्ती आईडी नहीं बनानी है और अगर बन भी गई तो वो गलती हो जाएगी, फिर समस्या हो जाएगी, तो आप ये पूरा ध्यान रखें। और जिनके डाटा समान नहीं है वे नियमानुसार आवश्यक कार्रवाई करें। अब जैसे मान लो माता पिता के नाम में कुछ गड़बड़ है, आधार में सही है, विद्यालय में कुछ गड़बड़ है तो वहाँ से अपडेट कर लें, या जेंडर वगैरह जहाँ भी है प्रपत्र नौ में या प्रपत्र पाँच में जहाँ भी अपडेट योग्य जो भी चीज़ है वो करें। आधार में कुछ गलती है तो आधार अपडेट सेंटर पर जाकर के वहाँ से उसको सही करवाएं और ये सारा रिकॉर्ड सही होने के बाद ही apaar id generate करनी है, ये विशेष बात आपको ध्यान रखनी है। दूसरा, apaar id का निर्माण प्रक्रिया किस तरीके से होगी, यानी किस तरीके से आप आईडी जनरेट करेंगे, तो ये एक पूरा मॉड्यूल दिया हुआ है, चरण दिया हुआ है किस तरीके से होगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको मेगा पीटीएम का आयोजन करना है, यानी विद्यालय में जो भी पेरेंट्स है उन सबसे एक बार उनकी मीटिंग लेनी है और मीटिंग में Session on APAAR benefits and long term usage, यानी अपार के बारे में, उनके लाभ के बारे में बताना है, उनके लॉन्ग टर्म यूज यानी भविष्य में बच्चों के किस किस काम ये आईडी आएगी वो बताना है। क्वेश्चन आंसर का सेशन होना चाहिए जिसमें माता पिता कोई भी अपनी शंका को समाधान कर सके। और ये काम है अभिभावक और शिक्षक लेवल पे किया जाएगा, यानी माता पिता और अभिभावकों की बैठक में किया जाएगा। उसके बाद उनको अच्छी तरह से समझाने के बाद में पेरेंट कंसेंट फिजिकल आपको लेनी है, यानी माता पिता की सहमति लेनी है। मैं फॉर्मेट बता दूंगा कैसा फॉर्मेट है, यहाँ से आप देखेंगे तो apaar id बनाने के लिए ये माता पिता के या कानूनी अभिभावक की सहमति आपको लेनी है, जिसमें विद्यालय का नाम आ जाएगा, मैं यानी यहाँ पेरेंट्स का नाम आ जाएगा, सहमति प्रदाता का नाम, तो जो भी माता पिता उनका नाम यहाँ लिखना है। रक्त संबंधी यानी वो क्या है, माता है, पिता है, कानूनी संरक्षक है वो, और जिस विद्यार्थी से संबंधित है उस विद्यार्थी का यहाँ नाम लिखना है, नाबालिग विद्यार्थी का नाम, और अपने पहचान पत्र के रूप में यानी उनका खुद का भी एक आईडी प्रूफ आपको लेना है, जिसमें फोटोकॉपी ले सकते हैं या लिखित में वो देंगे, जिसमें आधार दे सकते हैं या अन्य जो भी आगे आ जाएगा क्या क्या वो डॉक्यूमेंट काम में ले सकते हैं वो है। तो पहले तो आपको नाम लिखना है, जैसे आधार दे रहा है आधार, पैन कार्ड दे रहा है तो पैन, इपिक दे रहा है यानी इलेक्शन वो वाला सर्टिफिकेट दे रहा है या पहचान पत्र दे रहा है वो, ड्राइविंग लाइसेंस दे रहा है, पासपोर्ट दे रहा है, जो भी दे रहा है वहाँ आपको यहाँ तो जैसे आधार है तो आधार कार्ड लिखना है और उस पहचान पत्र के नंबर यहाँ लिखना है, आईडी नंबर बारह अंकों का जो आधार नंबर है या ड्राइविंग लाइसेंस है या पैन नंबर जो भी दे रहा है वो यहाँ आपको उसके नंबर भी लिखने हैं। और उसके बाद में यहाँ नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो भौतिक सहमति किस तारीख को दे रहे हैं, उनकी स्थान और जगह का नाम लिखना है और यहाँ हस्ताक्षर करने हैं। और दूसरे हस्ताक्षर यहाँ करने हैं कि मैं विद्यालय प्रमुख या अधिकृत यहाँ जो संस्था प्रधान होंगे वो हस्ताक्षर करेंगे, student का नाम लिखेंगे, उसके माता पिता का नाम लिखेगा जो ऊपर से लिखा हुआ है, और उसके आधार पर सहमति दी रखी है। और ये apaar id बनाने, डिजी लॉकर खाता खुलवाने और udise plus में पहचान सत्यापित करने के लिए आधार प्रदान करने की अनुमति सहमति प्रदान की है। ये साइन यहाँ संस्था प्रदान के हो जाएंगे। तो यहाँ तो संस्था प्रदान के साइन करने हैं, यहाँ माता पिता के साइन करवाने और माता पिता का आईडी प्रूफ कोई भी यहाँ आपको लिखना है, आईडी प्रूफ का नाम लिखना है और उसकी संख्या यहाँ मेंशन करनी है। ये काम आपको सबसे पहले करना है। ये माता पिता की सहमति लिए बिना आपको किसी भी विद्यार्थी की apaar id नहीं बनानी है, ये जरूर ध्यान रखें। और उसके बाद ये जैसे यहाँ से हो गया पेरेंट कंसेंट हो गई, उसके बाद में आपको udise portal पर आना है। udise portal पर आएंगे तो आपको स्कूल लॉगिन करना है और udise portal पे apaar Module में जाना है। अब apaar Module में जाने से पहले मैंने आपको बताया कि verification of consent from consent form with Aadhaar details, यानी सबसे पहले आपको आधार डिटेल जरूर चेक करनी है बच्चे की, उसका जेंडर, उसका नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये सारी आधार में और उसके बच्चे के udise portal पे दोनों में सेम होना चाहिए। Activities of UDISE coordinator after PTM, PTM के बाद में udise coordinator यानी जो भी udise को संभाल रहे हैं विद्यालय में वो ये काम करेंगे।
अब ये सारा अगर आधार में स्कूल में सब जगह डाटा नाम सही है, नाम है, पिता का नाम है, जेंडर है, डेट ऑफ बर्थ वगैरह सारी सही है, कहीं कोई समस्या नहीं है, तो आपको apaar id क्रिएट करनी है। apaar id क्रिएट करने के बाद में वो आईडी है आपके UDISE portal पे आपको शो होना शुरू हो जाएगी, उसको आप नोट कर सकते हैं। इसके अलावा क्रिएट होने के बाद में स्कूल के जो भी आईडी कार्ड बनेगा उस पर प्रिंट करके आपको apaar id है वो मेंशन करनी है। और इसके अलावा confirmation SMS deliver to parents, यानी जैसे apaar id बनेगी पेरेंट्स के पास में student के जो भी नंबर आप देंगे वहाँ या UDISE portal पे जो भी नंबर होंगे उनमें एक मैसेज आएगा कि apaar id बन गई है, उसके नंबर है वो वहाँ शो हो जाएंगे। UDISE portal और रजिस्टर्ड मोबाइल पे दोनों पे आपको apaar id के जो भी नंबर बारह अंकों के हैं वो आपको मिल जाएंगे। अब उसके बाद में UDISE portal पे स्टोर होने के बाद में आप डिजी लॉकर में लॉगिन करके आप किसी भी student की आईडी या जो apaar id card है वो डाउनलोड कर सकते हैं। मैं अगले वीडियो में बता दूंगा किस तरीके से डाउनलोड करना है। तो ये तो पूरा हो गया। अब यहाँ इसी को वापस थोड़ा सा डिटेल में दिया हुआ है कि पहले चरण में आपको पेरेंट टीचर मीटिंग यानी पीटीएम का आयोजित करना है। मैंने पहले बता दिया, इसकी सूचना आप माता पिता को भेजें और उनके पास में जो भी डॉक्यूमेंट उपलब्ध है, आधार है, पैन कार्ड है, वोटर आईडी है, ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट, उसकी एक फ़ोटो प्रति जरूर लेकर आने के लिए कहें ताकि उस फोटो प्रति से आप सहमति पत्र पर उसकी एंट्री कर सकें। और विद्यालय द्वारा आयोजित apaar id बनाने बैठक में क्या करना है, आपको apaar id बनाना है, उसके उपयोग के बारे में माता पिता बच्चों को या सभी को आपको समझाना है, उसके उपयोग बताना है और सहमति पत्र पे आपको हस्ताक्षर करवाना है, उसकी कॉपी लेनी है जिसपे उनकी आईडी का मेंशन हो और उनके साइन हो। सहमति पत्र आप हिंदी या इंग्लिश जो भी आपकी लैंग्वेज हो, अब जैसे राजस्थान की बात करें तो हिंदी में चलेगा, तो मैं हिंदी का फॉर्मेट आपको बता दिया। और सहमति पत्र भर करके माता पिता या अभिभावक के हस्ताक्षर करवा के उनकी एक आईडी प्रूफ भी आपको अपने पास रखनी है जिस पे उनका भी फोटो हो, साइन हो। उसके बाद में माता पिता अभिभावक से सहमति पत्र लेकर के विद्यालय के संस्था प्रधान स्वयं उस पर सत्यापित करेंगे। यानी नीचे आप, मैंने आपको बताया था यहाँ नीचे है, ये तो उनका सहमति हो जाएगी, उनकी साइन हो जाएगी। उसके बाद में संस्था प्रधान विद्यालय के यहाँ मेंशन करेंगे, अपना साइन करेंगे। और उसके बाद वहाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात, एक तो ऐसा नंबर लिखने हैं student के और परमानेंट नंबर पीएन नंबर है वो लिख करके अपने रिकॉर्ड में रखेंगे। उसके उपरांत UDISE portal के विद्यार्थी लॉगिन पे APAAR Module के माध्यम से उसकी सूचनाएं सारी चेक करनी है, नाम है, आईडी वगैरह ये सारा, और उसके बाद में apaar id generate करनी है। पूरा प्रोसेस मैंने पिछले वीडियो में लाइव करके बता दिया। इसके संबंध में और भी दो वीडियो मैंने बनाए थे जिसमें कुछ फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस जो apaar id के संबंध में थे मैंने पहले ही बता दिए थे। उन दोनों वीडियो का लिंक मैं इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब apaar id के लिए आपको क्या क्या काम करना है विद्यालय स्तर से, तो विद्यार्थी का शैक्षणिक वर्ष 2024-25 हेतु udise plus portal पर डाटा सत्यापित करना। तो मैंने पहले कहा कि आपको गत साल का जो भी बच्चे हैं उनके रिजल्ट वगैरह सारा वेरीफाई करके आपको प्रोग्रेशन मॉड्यूल है वो अपडेट करना है, तभी आपके ये काम हो पाएगा। उसके अलावा आपके जो छात्र है वो चौबीस पच्चीस में सो भी नहीं होंगे जब तक आप पूरा कंप्लीट नहीं करेंगे। और उसके बाद आपको पीटीएम का आयोजन करना है, यानी अभिभावकों को बुलाना है और उनसे सहमति पत्र जरूर लेना है। और सहमति पत्र के साथ में उनके आईडी प्रूफ जो भी आप दे रहे हैं वो उनका फ़ोटो भी प्रति एक लेनी है, जिसमें आधार, ड्राइविंग लाइसेंस जो भी उनके पास उपलब्ध है। और udise portal पे APAAR Module में माता पिता अभिभावक का डाटा सत्यापित करना है, यानी student की सारी डिटेल्स और माता पिता की डिटेल्स को एक बार मैच करना है, उसके बाद ही आईडी जनरेट करनी है। और जो भी आईडी जनरेट हो वो विद्यार्थी को भी बतानी है, उसके माता पिता को बतानी है और दस्तावेजों पे भी मेंशन करना है। और इस तरीके से ब्लॉक या जिला लेवल पे भी इसकी समीक्षा वगैरह होगी। तो आप यथाशीघ्र ये काम शुरू कर दें। और अगर मान लो आपके इस संबंध में कोई समस्या आती है तो पूरे देश स्तरीय यानी पूरे राज, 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 देश की जो हेल्पलाइन नंबर है one eight double zero eight eight nine three five double one, ये हेल्पलाइन नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। और विद्यालय स्तर से किसी भी समस्या की स्थिति में संबंधित जो भी जिला है उसके M I S coordinator UDISE वाले जो है आप सर्व शिक्षा अभियान या आपके डी ऑफिस कार्यालय जहाँ भी वो बैठते हैं उनसे संपर्क कर सकते हैं। और जिला स्तर पर समस्या का अगर निवारण नहीं होता है तो राज्य स्तर के जो भी कोऑर्डिनेटर है udise के, उनके मोबाइल नंबर भी यहाँ दिए हुए हैं nine double eight seven four one five seven eight या ईमेल आईडी भी दी हुई है, उस पर जाकर के आप संपर्क कर सकते हैं। तो ये पूरी डिटेल्स मैंने आपको बता दी। इसमें आप देखेंगे तो डिजिटल साइन है, राजकाज के रेफरेंस नंबर है। पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि अगर आपके पास में कोई आदेश आ रहा है और उस पर राजकाज के रेफरेंस नंबर दिए हुए हैं तो आप उसकी वैलिडिटी कैसे चेक करेंगे कि आदेश है वो वायरल फर्जी है या सही है। एक ट्रांसफ़र के संबंध में आदेश फर्जी जारी हो रहा था तो उसको मैंने आपको लाइव करके बताया था कि वो आदेश है वो एडिट किया हुआ है। तो यहाँ आप देखेंगे तो ये छः दस दो हज़ार चौबीस यानी कल का ही लेटर जारी हुआ है apaar id के संबंध में। तो ये पूरा मैंने विस्तार से बता दिया कि apaar id kya hai, किस तरीके से बनेगी, क्या क्या काम आपको करना है और पूरा लाइव प्रोसेस मैंने पिछली वीडियो में बताया। तो उसका लिंक और ये जो आपके सहमति पत्र है इसकी पीडीएफ है मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मेरे प्रत्येक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप ये फॉर्मेट डाउनलोड कर सकते हैं। और यथाशीघ्र आप इसको भर करके बच्चों से उनके माता पिता के साइन करवा के उनकी आईडी बनवा करके या माता पिता के पेरेंट्स की पीटीएम का आयोजन करके आप उनसे ये काम करवाने के बाद यथासंभव यथाशीघ्र आप बारह अंकों की जो है प्रत्येक student के apaar id generate करें। और इस संबंध में आगे भी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट कर सकते हैं, लेकिन ये ज़रूर ध्यान रखें कि जो मैंने बात वीडियो में बताई है वो कृपया नहीं पूछें। वीडियो को आप एक बार अच्छी तरह से देख लें। आप कई लोगों की थोड़ी सी शिकायत रहती है कि मैं थोड़ा सा फास्ट बोलता हूँ, तो बात यह है कि अगर मान लो मैं बहुत धीरे बोलूँगा तो आप उसी वीडियो को वापस फास्ट फॉरवर्ड करके देखेंगे, तो आपको फास्ट फॉरवर्ड करने की आवश्यकता नहीं हो, इसलिए मैं थोड़ा सा स्पीड से बोल रहा हूँ। फिर भी अगर आपकी कुछ भी किसी तरह की कोई समस्या है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं यथासंभव उत्तर देने का प्रयास करूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।